मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के सिरमौर प्रवास को लेकर न केवल स्थानीय लोग व भाजपा मंडल बल्कि नई पेंशन योजना कर्मचारी संघ भी अत्यंत गंभीर है। इसी संदर्भ में एनपीएस खंड राजगढ़, नोहराधार और संगड़ाह सभी विभागों के कर्मचारियों की बैठकें आयोजित हो रही हैं। खंड अध्यक्ष नोहराधार जितेंद्र चौहान, खंड अध्यक्ष राजगढ़ प्रवीण शर्मा और खंड अध्यक्ष संगड़ाह चंद्रमणि वर्मा ने संयुक्त वक्तव्य में कहा कि जिला सिरमौर के सभी विभागों के कर्मचारी और अधिकारी अधिकतम संख्या में जिला अध्यक्ष सुरेंद्र पुंडीर की अध्यक्षता में नोहराधार प्रवास के दौरान मुख्यमंत्री को मिलकर 2018 में धर्मशाला विधानसभा सत्र के दौरान पुरानी पेंशन बहाली के लिए समिति बनाने एवं केंद्र सरकार की 2009 की अधिसूचना को राज्य में लागू करने के संदर्भ में दिए गए आश्वासन को दोबारा स्मरण करवाएंगे। जिला अध्यक्ष सुरेंद्र पुंडीर ने कहा कि ये मुद्दा नितांत आवश्यक मुद्दा सभी विभागों के 2003 के बाद नियुक्त कर्मचारियों और अधिकारियों से संबंधित है।
हिमाचल प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री महोदय का जिला सिरमौर का यह दौरा ऐतिहासिक एवं अभूतपूर्व है, खासतौर से नौहराधार में, जहां नौहराधार के स्थानीय लोगों को बहुत सारी अपेक्षाएं माननीय मुख्यमंत्री महोदय से हैं, वहीं कर्मचारी वर्ग भी एक लंबी आस लगाए बैठा है। हिमाचल प्रदेश नई पेंशन योजना कर्मचारी संघ माननीय मुख्यमंत्री को तेरह तारीख को स्मरण करवाएगा कि 2018 में धर्मशाला में आयोजित विधानसभा सत्र में उनके द्वारा इस संघ को दो आश्वासन दिए गए थे, जिनमें पुरानी पेंशन बहाली के लिए उच्च स्तरीय समिति का गठन करना तथा केंद्र सरकार की 2009 की अधिसूचना को हिमाचल प्रदेश में लागू करवाना है। हमें आशा है कि 27 नवंबर को आयोजित होने वाली जेएसएससी की बैठक में इन दोनों मांगों पर निश्चित रूप से हिमाचल प्रदेश की राज्य सरकार उचित फैसला लेगी, ताकि लाखों कर्मचारियों को इसका लाभ हो सके।